Hi guys, welcome back to my channel Jolly Parashar. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो गाइस, जैसे कि आप सब जानते हैं कि रमज़ान चल रही है और ईद आने वाली है, तो इसलिए आज का जो मेरा वीडियो है वो है मेरा आज का Eid makeup look. I hope आप लोगों को अच्छा लगेगा। फर्स्ट टाइम मैं अपने चैनल पे Eid Makeup Look रिक्रिएट कर रही हूँ, प्रेजेंट कर रही हूँ। I hope आप लोगों को अच्छा लगेगा। तो I start करते हैं आज का अपना वीडियो। और सबसे पहले यहाँ पे मैंने इनसाइट का लिया है प्राइमर थोड़ा सा, और जहाँ पे हमारे ओपन पोर्स होते हैं वहाँ लगाना है, और जो हमारा टी जोन एरिया होता है फेस का वहाँ पे फोकस करते हुए इसे लगा लेना है अच्छे तरीके से। और उसके बाद में अब यहाँ पे मैंने लिया है ये ऑरेंज करेक्टर, और जो भी मेरे डार्क सर्कल या फेस पे ब्लैक स्पॉट होंगे वहाँ पे मैं इसे लगाऊंगी और ब्लेंड कर लूँगी। इससे ये जो मेरे ब्लैक स्पॉट और डार्क सर्कल है वो हाइड हो जाएंगे। उसके बाद में मैंने यहाँ पे Wet n Wild का लिया है फाउंडेशन। बहुत ही ज़्यादा अच्छा फाउंडेशन है, हाई कवरेज देता है। सबसे बड़ी बात गर्मियों के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसका जो टेक्सचर है वाटर वेस्ट है, क्रीम बेस्ड टेक्सचर होता है ना, वो गर्मियों के लिए सही नहीं रहता है। वो ऑयली स्किन को और ज़्यादा ऑयली कर देता है। गर्मियों में सबको पता है ऑयली सबकी हो ही जाती है स्किन, तो इसलिए बहुत अच्छा फाउंडेशन है और कवरेज भी बहुत अच्छी देता है। देखिए कितना अच्छा कवरेज दिया है। और इसको मैं ब्यूटी स्पॉन्ज की तरह हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। उसके बाद में मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी का कंसीलर लिया है और उसको अपने हाई पॉइंट पे लगा के और अंडर आई पे लगा के ब्लेंड कर लूँगी। और थोड़ी सी आवाज़ ख़राब हो रही है गाइज़, थोड़ी तबीयत ख़राब है इसलिए तो थोड़ा इग्नोर कर देना मेरी वॉइस को। और इसको ब्लेंड कर लूँगी ब्यूटी ब्लेंड की हेल्प से। उसके बाद में मैंने यहाँ पे लैक्मे का कॉम्पैक्ट लिया है और जो इसका कुशन होता है उसकी हेल्प से ही मैं इसको लगा लूँगी। और ये मेरा जो Eid Makeup Look है ना, आप इसे डे में नाइट में कभी भी आप इसे क्रिएट कर सकते हो और ये बहुत अच्छा लगेगा क्रिएट होने के बाद में। और इसको सन एक्सपर्ट है ये एक्चुअली, इसमें एस पी एफ फिफ्टी है इस, इस कॉम्पैक्ट में, तो इसको मैं अच्छे तरीके से लगा लूँगी। उसके बाद में मैं एक स्पूली की हेल्प से अपने आईब्रोज़ को कोम करूँगी और आईब्रो पेंसिल से मैं इसको फिल कर लूँगी। और ये मेबलिन की आईब्रो पेंसिल है, बहुत अच्छी आईब्रो पेंसिल है गाइस ये, और गर्मियों के लिए सही रहती है क्योंकि गर्मियों में पाउडर वाले नहीं लगाने चाहिए क्योंकि पसीने की हेल्प से वो निकल जाते हैं आईब्रो पाउडर्स जो होते हैं, इसलिए आप कोशिश करें कि पेंसिल ही यूज़ करें। उसके बाद मैंने यहाँ पे वाइट लिया है ये आई शेडो, और इसको जस्ट मैं अपनी आई लिड पर हल्के से ऐसे अप्लाई कर लूँगी क्योंकि मुझे आई मेकअप करना है, इसलिए मैं अपनी आईज़ को आई लिड को सेट कर रही हूँ आई मेकअप के लिए। और उसके बाद में मैंने एक काजल की हेल्प से एक हल्का सा लाइन लाइनर लगा लिया है और थोड़ा सा मैसी भी लगे तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हमें करना है इसको ब्लेंड और इसको लगा लेना है पतला पतला। और पहले एक आइज़ पे लगा के पहले उसे ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर लें, उसके बाद में सेकंड आइज़ पे लगाएं, जिससे क्या होगा ना कि कई बार क्या होता है ड्राई हो जाता है हवा की वजह से, तो ब्लेंड नहीं हो पाता काजल, इसलिए अलग अलग आइज़ पे लगा के पहले और फिर ब्लेंड कर लें और अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है सेकंड आइज़ पे भी लगा के। उसके बाद में मैंने Black लिया है आई शेडो और इसको भी मैं हल्का सा लेके और जहाँ पे मैंने काजल लगाया था ना, सिर्फ वहाँ वहाँ पे मैं इसको ब्लेंड करूँगी, पूरी आइज़ पे नहीं लगाना है ये। और दोनों आइज़ में सेम प्रोसेस कर लें। उसके बाद में मैंने यहाँ पे रेड डार्क पिंक है ये, मतलब हल्का सा रेड आ ही जाता है, लिया है मैंने आई शेडो। और जो मैंने ब्लैक आई शेडो लगाया ना, उसके ऊपर ऊपर मैं इसको प्लेस करके और ब्लेंड करती जाऊंगी। आप दोनों आईज़ पे साथ के साथ करते जाएं, इससे क्या होगा कि हमें पता लग जाएगा कि हमने कितना लगाया है। और आपको जितना कलर चाहिए, जैसा कलर चाहिए आप ऐसा लगा लें। उसके बाद में मैंने ये लाइट पिंक कलर लिया है, उसको मैं ट्रांजैक्शन कलर के रूप में यूज़ करूँगी अपनी आई मेकअप में। और हल्का हल्का लगा के मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी, जिससे कि सारे कलर भी ब्लेंड हो जाएंगे। और उसके बाद में मैंने जो रेड कलर लगाया था उसको लेके आई शेडो कलर को मैं इसे लोअर लैश लाइन पे लगा लूँगी, जिससे कि आई मेकअप एकदम से कंप्लीट हो जाएगा। कभी भी ये मत सोचना कि अगर हम नीचे की लाइन पे आई लैशेज पे लगाएंगे कलर आई शेडो का तो अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद में ये ब्लैक मैंने लिया है लाइन वो आई शेडो, और जो इसको मैं अपनी आई लाइनर की तरह से भी ड्रॉ कर लूँगी। उसके बाद में मैंने ये एक शिमरी आई शेडो लिया है और सिर्फ इसको अपनी आई बॉल पर लगा रही हूँ, आई लिड पर, ज़्यादा नहीं लगाना है। उसके बाद में मैंने वाइट काजल लिया है, अगर आप चाहें तो ब्लैक ले सकती है, मुझे वाइट ज़्यादा अच्छा लगता है ब्लैक से। अगर मैं कोई भी मेकअप लुक करती हूँ तो आंखें और भी ज़्यादा अच्छी हो जाती हैं, अच्छा लुक आता है। और उसके बाद में मैंने एक आई लैशेज कर्लर लिया है और उससे अपनी आई लैशेज कर्ल करके मस्कारा लगा लूँगी। मेबलिन का मस्कारा है और मैं यहाँ फॉल्सेस नहीं लगा रही हूँ, आप लगाना चाहें तो लगा सकती हैं। और ये लुक बहुत ही खूबसूरत है, आप इसे ईद पर ही नहीं किसी भी ओकेज़न पे आप रिक्रिएट कर सकती हैं, बहुत अच्छा लगेगा। उसके बाद मैंने वेट एंड वाइल्ड का लिया है ये कंटूर पैलेट, इसमें हाईलाइट और कंटूर दोनों है और इसे मैं अपने फेस को कंटूर कर लूँगी अच्छे तरीके से, चीक बोन पे कर लूँगी। उसके बाद में मैं इसको चीन डबल चिन है, होती है जहाँ पे एरिया, वहाँ पे अब इससे क्या होता है कंटूर करने से डबल चिन होती है वो छिप जाती हैं, हाइड हो जाती हैं और फेस बड़ा स्ट्रक्चर लगता है। उसके बाद में मैं इसे नोज़ पे भी अपनी नोज़ को कर लूँगी कंटूर। और उसके बाद में मैंने ये कोरल कलर लिया है, इससे मैं ब्लश लगाऊंगी। और अगर गाइस आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, कमेंट करके बताना कैसा लगा लुक। और ये यहाँ पे मैंने वेट एंड वाइल्ड का लिया है हाईलाइटर, और इसको मैं हाईलाइटर को मैं अपने पूरे फेस पे लगा लूँगी जहाँ मुझे चाहिए हाईलाइट करने हैं, जहाँ पे मुझे, जैसे कि आईब्रो बोन हो गया और आईज़ का इनर कॉर्नर हो गया। उसके बाद में मैं ब्रिज ऑफ the nose पे लगाऊंगी और उसके बाद मैं चीक बोन पे लगाऊंगी। और इससे बड़ा ही अच्छा सा शाइनी शाइनी फेस हो जाता है, चमक आ जाती है एक तरीके से फेस पे। और इसको क्यूपिड बो और चिन पे भी लगा लूँगी और अपने फोरहेड को भी मैं शाइनी शाइनी <laughs> बना लूँगी। उसके बाद में मैंने यहाँ पे इन साइड की लिपस्टिक ली है रेड कलर की और उससे मैं अपने लिप्स पे अप्लाई कर लूँगी।
और इसे बड़े अच्छी लगती है, इसकी खुशबू आ जाता है सूंघने। तो गाइज़ ये मेरा होता है लुक कंप्लीट और I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और अच्छा लगा तो प्लीज़ मुझे बताना ज़रूर कैसा लगा है आप लोगों को। और मुझे तो बड़ा ही अच्छा लगा था ये लुक। तो ये मेरा फाइनल लुक होता है। तो बस मिलती हूँ मैं आपसे अपने नए वीडियो में, जब तक के लिए टाटा बाय बाय। और हाँ, आप सभी के लिए Eid Mubarak बहुत बहुत।